हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel target CivilServices में। तो आज है 2 सितंबर और 2 सितंबर से जितने भी Current Affairs के क्वेश्चन बनेंगे सारे क्वेश्चन को इस लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों रोज की तरह हम आज 10 Current Affairs को देखने वाले हैं और साथ ही एक इंपॉर्टेंट टॉपिक, और उस टॉपिक में हम बात करेंगे सूचकांक 2020-21 की। दोस्तों कल की क्लास में भी हमने कुछ इंपॉर्टेंट इंडेक्स देख लिए थे और जो बच्चे वाले इंडेक्स है मतलब सूचकांक है देख लेंगे। अब बात कर लेते हैं दोस्तों आज का जो क्वेश्चन ऑफ द डे है आपके लिए कि शांति के नोबेल पुरस्कार 2020 से किसे सम्मानित किया गया था। इसका सही जवाब आपको कमेंट सेक्शन में देना है। तो अब स्टार्ट करते हैं दोस्तों आज के Current Affairs. आपके लिए पहला क्वेश्चन है कि हाल ही में भारत के नए उपचुनाव आयुक्त मतलब डिप्टी इलेक्शन कमिश्नर कौन नियुक्त हुए हैं। तो दोस्तों ये नियुक्त किया है श्रीकांत टी को। यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 2। और आप देख सकते हैं दोस्तों ये है श्रीकांत टी, जिन्हें भारत के नए उपचुनाव आयुक्त के रूप में नियुक्त किया गया है। और अब दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट हुए थे वो देख लेते हैं। जैसे कि हम बात करें कि राज्यसभा में जो सदन के नेता है वो किसे बनाया गया है, तो पीयूष गोयल जी को बनाया गया है। और नेक्स्ट पॉइंट है दोस्तों कि जो राज्यसभा है इसमें सदन का उपनेता कौन बने हैं, तो ये मुख्तार अब्बास नकवी बने हैं। और कर्नाटक राज्य के राज्यपाल कौन है, तो ये थावरचंद गहलोत हैं। और हाल ही में दोस्तों सहकारिता मंत्रालय में अभय कुमार सिंह को संयुक्त सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है। और साथ ही आपको याद रखना है कि ये जो सहकारिता मंत्रालय है इसके मंत्री कौन है, तो अमित शाह है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है कि सुप्रीम कोर्ट के इतिहास में पहली बार तीन महिलाओं ने एक साथ शपथ लिए, उनके नाम क्या है। और सुप्रीम कोर्ट के इतिहास में ऐसा पहली बार हुआ है कि जब नौ जजों ने मतलब नौ नए न्यायाधीशों ने एक साथ शपथ ली है और जिनमें तीन महिला भी शामिल है। और उन महिलाओं का नाम है दोस्तों justice Hima Kohli, justice B V Nagarathna, justice Bela Trivedi. ये नाम याद रखना है। तो दोस्तों यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है उपयुक्त सभी, मतलब सुप्रीम कोर्ट के इतिहास में पहली बार तीन महिलाओं ने एक साथ शपथ ली है और उनके नाम क्या क्या है ये मैंने आपको बता दिए। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 4। आप देख सकते हो दोस्तों ये है जस्टिस बीवी नागरत्ना और ये है दोस्तों जस्टिस हिमा कोहली और आप देख सकते हो दोस्तों ये है जस्टिस बेला त्रिवेदी। तो दोस्तों justice A S Oka, justice Vikram Nath और जस्टिस जे के माहेश्वरी और जस्टिस सी टी रवि कुमार और जस्टिस एम एम सुंदरेसन और इन्हीं के साथ है दोस्तों senior advocate P S Narasimha. इन नौ लोगों ने एक साथ शपथ ली है। तो यहाँ पे दोस्तों हम बात कर रहे थे सुप्रीम कोर्ट की। तो सुप्रीम कोर्ट का जो उल्लेख है वो संविधान के आर्टिकल 124 से 147 में किया गया है। याद रखना है आपको, आर्टिकल इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए कि जो सुप्रीम कोर्ट है इसका उल्लेख संविधान के किस अनुच्छेद में किया है, तो 124 से 147 में किया है। और भाग कौन सा है दोस्तों, तो ये भाग 5 है, ये भी आपको याद रखना है।
और सुप्रीम कोर्ट की जो रीट जारी करने का जो अधिकार है वो कौन से अनुच्छेद में? तो अनुच्छेद 32 है, ये भी आपको याद रखना है। और साथ ही दोस्तों आपको याद रखना है कि सुप्रीम कोर्ट कितने प्रकार की रिट जारी करता है, तो ये पांच प्रकार की रिट जारी करता है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में टोक्यो पैरालंपिक में 10 मीटर एयर पिस्टल में सिंहराज अधाना ने कौन सा पदक जीता है? तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि 10 मीटर एयर पिस्टल में जो सिंहराज अधाना है इन्होंने जीत लिया है कांस्य पदक। यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थर्ड। और आप देख सकते हो दोस्तों ये है सिंहराज अधाना। और अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है कि हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास की घोषणा करने वाले डेल स्टेन किस देश से है? तो दोस्तों इनका जो संबंध है, मतलब डेल स्टेन का जो संबंध है वो कौन से देश से? तो साउथ अफ्रीका से। यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू। और आप देख सकते हो दोस्तों ये है डेल स्टेन जो कि एक तेज गेंदबाज है। तो यहाँ पे दोस्तों बात कर रहे हैं हम क्रिकेट की, तो वर्ल्ड में जितने भी क्रिकेट के मैच होते हैं उसे रेगुलेट कौन करता है? तो आईसीसी मतलब इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल। और इसका जो मुख्यालय है वो कहाँ पर स्थित है? तो याद रखना है आपको दुबई में स्थित है। और वर्तमान में इसके जो अध्यक्ष है दोस्तों वो याद रखना है वो ग्रेग बार्कले हैं। और अब अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, हाल ही में वाई ब्रेक ऐप को किस मंत्रालय ने लॉन्च किया है? तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये जो वाई ब्रेक ऐप है इसे लॉन्च किया है आयुष मंत्रालय ने। यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर। तो दोस्तों हम बात कर लेते हैं कि इस वाई ब्रेक ऐप को लॉन्च करने की ज़रूरत क्यों है, इसका उद्देश्य क्या है। तो सबसे पहले आपको याद रखना है कि इस वाई ब्रेक ऐप को किसने लॉन्च किया है, तो मिनिस्ट्री ऑफ आयुष ने। और इसका उद्देश्य की बात करें तो जो दिन भर काम करने वाले लोग हैं उनमें तनाव को कम करने के लिए और काम करने की जो दक्षता है उसको बढ़ाने के लिए इस ऐप के जरिए पाँच मिनट का प्राणायाम, आसन या फिर योग पर ध्यान दिया जाएगा। और साथ ही दोस्तों आपको याद रखना है कि ये जो आयुष मंत्रालय है इसके वर्तमान में मंत्री कौन है, तो ये सर्बानंद सोनोवाल है। और अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है कि हाल ही में किस बैंक ने डल झील पर एक तैरता हुआ एटीएम खोला है? तो दोस्तों इस बैंक का नाम है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, मतलब एसबीआई ने डल झील पर एक तैरता हुआ एटीएम को खोला है। और इस एटीएम को खोलने का जो उद्देश्य वो क्या है दोस्तों, तो इससे क्या होगा, जो स्थानीय और पर्यटक हैं इनको कैश की ज़रूरत पड़ेगी, तो इसका ये फ़ायदा यहाँ से उठा सकते हैं। और यहाँ पे दोस्तों हम बात करें एसबीआई की, मतलब स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की, जिसकी स्थापना 1955 में की गई थी। और इसका जो हेडक्वार्टर है वो मुंबई महाराष्ट्र में स्थित है। और इसके वर्तमान में जो चेयरमैन है वो कौन है, तो दिनेश कुमार खारा है। और अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने कहां पर लड्डू वितरण योजना का शुभारंभ किया है? तो इसका जो शुभारंभ किया है दोस्तों वो गांधीनगर गुजरात में किया है। करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन टू।
तो दोस्तों, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने गुजरात के गांधीनगर में गर्भवती महिलाओं के लिए पौष्टिक लड्डू वितरण योजना का शुभारंभ किया है। और इस योजना का जो उद्देश्य है वो क्या है? तो इस योजना के तहत लगभग सात हजार गर्भवती महिलाओं को कुपोषण से लड़ने के लिए स्वयंसेवी संस्था के माध्यम से बच्चे के जन्म तक हर माह पंद्रह पौष्टिक लड्डू मुफ्त मिलेंगे। तो इसका ये उद्देश्य हो गया। आपको याद रखना है दोस्तों कि ये जो लड्डू वितरण योजना है इसे लॉन्च किसने किया है? तो अमित शाह ने। और साथ ही कहाँ पर लॉन्च किया तो गांधीनगर गुजरात में। और अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, हाल ही में राज्यसभा के नए महासचिव कौन बने हैं? तो दोस्तों ये जो राज्यसभा है इसके नए महासचिव बन गए हैं पी पी के रामचार्युलु। यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू। और आप देख सकते हो दोस्तों ये है पी पी के रामचार्युलु। तो यहाँ पे दोस्तों इनका जो पूरा नाम है वो क्या है? तो डॉक्टर पराशरम पट्टाभी केशव रामचार्युलु, ये आपको याद रखना है। इन्हें राज्यसभा के सभापति द्वारा संसद के उच्च सदन के नए महासचिव के रूप में नियुक्त किया गया है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये जो राज्यसभा है इसे अपर हाउस के नाम से भी जाना जाता है। और ये जो पीपी के रामचार्युलु है इन्होंने दीपक वर्मा का स्थान लिया है। और वर्तमान में जो राज्यसभा है इसके सदन के नेता कौन है? तो ये पीयूष गोयल है। और उपनेता की बात करें तो ये कौन है दोस्तों? मुख्तार अब्बास नकवी, ये भी आपको याद रखना है। और साथ ही दोस्तों हम यहाँ पे बात कर लेते हैं कि राज्यसभा में जो सदस्यों की अधिकतम संख्या है वो कितनी हो सकती है? तो ये 250 हो सकती है। और यहाँ पे बात करें कि वर्तमान में जो राज्यसभा है इसमें सदस्यों की संख्या कितनी है? तो ये 245 है। और साथ ही दोस्तों आपको याद रखना है कि राज्यसभा के जो सभापति है वो कौन है? तो वो एम वेंकैया नायडू है, जो कि उपराष्ट्रपति होते हैं। और अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है कि बुद्धदेव गुहा जिनका हाल ही में निधन हो गया है उनका संबंध किस क्षेत्र से है? तो दोस्तों इनका जो संबंध है वो लेखक से है। यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू। और आप देख सकते हो दोस्तों ये है बुद्धदेवा गुहा, जिन्होंने मधुकरी सहित कई लोकप्रिय पुस्तक लिखी है और इनका दोस्तों हाल ही में पचासी वर्ष की उम्र में निधन हो गया है। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये जो प्रसिद्ध बंगाली लेखक है बुद्धदेव गुहा, इनको आनंद पुरस्कार और शरद पुरस्कार सहित कई पुरस्कार मिले हैं। तो आपको याद रखना है कि बुद्धदेव गुहा का जो संबंध है वो किस क्षेत्र से, तो लेखक से है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और आज का लास्ट क्वेश्चन है कि न्यूरो सर्जरी में प्रतिष्ठित ए ए एन एस पुरस्कार पाने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? तो ये बन गए दोस्तों डॉक्टर बसंत कुमार मिश्रा। यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा option one doctor Basant Kumar Mishra. तो दोस्तों आप देख सकते हो ये है डॉक्टर बसंत कुमार मिश्रा, जिनको प्रतिष्ठित American association of neurological surgeon के न्यूरो सर्जरी में international life time achievement award से सम्मानित किया गया है। और साथ ही दोस्तों ये जो American association of neurosurgical surgeon सम्मान पाने वाले पहले भारतीय भी है। और अब देख लेते हैं दोस्तों जो इंपॉर्टेंट टॉपिक में हम करने वाले हैं सूचकांक, जो वैश्विक सूचकांक है। तो सबसे पहले हम दोस्तों जो कल हमने आठ इंडेक्स किए थे उनमें भारत की रैंक फटाफट देख लेते हैं। तो दोस्तों हम बात करें विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2021 में जो भारत की रैंक है वो कितनी थी, तो ये बयालीस थी। ये आपको याद रखना है। भारत की जो रैंक है वो विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2021 में 142 थी। नेक्स्ट है दोस्तों विश्व प्रतिस्पर्धा सूचकांक 2021, इस इंडेक्स में जो भारत की रैंक थी वो फोर्टी थर्ड थी, ये आपको याद रखना है। अगला इंडेक्स है दोस्तों हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2021। तो दोस्तों इसमें एक बाय मिस्टेक से मैंने गलती कर दी थी। इस रिपोर्ट को दोस्तों क्वार्टरली जारी किया जाता है। तो जो क्वार्टर वन था इसमें जो रैंक थी इसकी ये 85 थी और क्वार्टर टू में इसकी जो रैंक है वो 84 थी और क्वार्टर थ्री की रैंक भी अब जारी कर दी गई है, जिसमें जो भारत का स्थान है वो अब 90 हो गया है, मतलब 90 हो गया है। और अब बात करें दोस्तों मानव विकास सूचकांक की, मतलब ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स 2021 की, तो इसमें जो भारत है इसकी रैंक है 131, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट इंडेक्स देख लेते हैं वैश्विक शांति सूचकांक 2021। तो इस इंडेक्स में जो भारत की रैंक है वो 135 है। और जो जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2021 है इसमें भारत की रैंक कौन सी है, तो ये दसवीं है। याद रखना है भारत की रैंक कौन सी है, तो दसवीं। और ये जो ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2020 है इसमें भारत की रैंक की बात करें तो यह दोस्तों 48 है। याद रखना है फोर्टी एट्थ है किसमें, ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2020 में। और साथ ही मैं आपको बता दूं कि ये जो ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2020 है इसमें भारत की जो रैंक है वो कितनी है, तो चौरानवे। आपको याद रखना है दोस्तों ये सभी इंपॉर्टेंट इंडेक्स है जो कि आने वाले एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। और अब दोस्तों जो इंपॉर्टेंट बच्चे वाले इंडेक्स है वो देख लेते हैं। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स 2021 की। तो इस इंडेक्स में जो पहले स्थान पर है दोस्तों वो अमेरिका है। और बात करें हमारे देश भारत की, तो भारत की जो रैंक है वो कितनी है, तो फोर्थ रैंक है। और नेक्स्ट है ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स 2021। तो सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इस इंडेक्स को जारी कौन करता है, तो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स को जारी किया जाता है। और इसमें जो पहले स्थान पर है वो आइसलैंड है। पहले स्थान पर कौन है, तो आइसलैंड है। और भारत की जो रैंक है वो 140वीं है। और यहाँ पे दोस्तों इस इंडेक्स से तीन क्वेश्चन बन सकते हैं, वो कौन कौन से, तो सबसे पहले क्वेश्चन बनेगा कि जो वैश्विक इंडेक्स है इसमें भारत की रैंक कौन सी है और पहले स्थान पर कौन सा देश है, और साथ ही दोस्तों इसे जारी मतलब इस रिपोर्ट को जारी कौन करता है ये पूछा जा सकता है। ये तीन ही क्वेश्चन इस इंडेक्स से बन सकते हैं। और अगला इंडेक्स देख लेते हैं समावेशी इंटरनेट सूचकांक 2021।
तो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले हम बात करते हैं कि ये जो समावेशी इंटरनेट सूचकांक है इसे जारी कौन करता है, तो द इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट के द्वारा इस रिपोर्ट को जारी किया जाता है। और इसमें पहले स्थान पर है दोस्तों स्वीडन। और भारत की रैंक की बात करें तो भारत की इसमें रैंक है दोस्तों फोर्टी नाइन्थ, ये आपको याद रखना है। और अगला सूचकांक है वैश्विक ऊर्जा रूपांतरण सूचकांक। इसमें हम 2021 की रिपोर्ट की बात कर रहे हैं तो इस रिपोर्ट को दोस्तों जारी करता है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम, मतलब विश्व आर्थिक मंच के द्वारा वैश्विक ऊर्जा रूपांतरण सूचकांक को जारी किया जाता है। और इसमें भी पहले स्थान पर है दोस्तों स्वीडन। और भारत की बात करें तो भारत का जो स्थान है वो सत्तासीवा है, मतलब एट्टी सेवन्थ स्थान है किसका, भारत का। अगला इंडेक्स है दोस्तों कोरोना वायरस प्रदर्शन सूचकांक 2021। तो इसमें पहले स्थान पर है दोस्तों न्यूजीलैंड। और भारत की बात करें तो भारत की जो रैंक है वो कौन सी है, तो 86। याद रखना है आपको कि जो कोरोना वायरस प्रदर्शन सूचकांक 2021 है इसमें भारत की रैंक कौन सी है, तो छियासीवीं है। और साथ ही दोस्तों आपको यहाँ पे बॉटम मतलब जो नीचे स्थान पर है वो ब्राजील है, ये भी आपको याद रखना है। और नेक्स्ट है दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक 2020। याद रखना है आपको कि ये जो अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक है इसे जारी कौन करता है, तो US chamber of commerce global innovation इसे जारी करता है। और यहाँ पे दोस्तों हम बात करें कि पहले स्थान पर कौन है, तो अमेरिका पहले स्थान पर है। और बात करें साथ ही कि भारत की जो रैंक है वो कौन सी है, तो 40वीं रैंक है भारत की, ये भी आपको याद रखना है। और लास्ट इंडेक्स है दोस्तों भ्रष्टाचार धारणा सूचकांक 2020। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करें कि ये जो करप्शन परसेप्शन इंडेक्स 2020 है इसे जारी कौन करता है, तो ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल इसे जारी करता है। और इस इंडेक्स में जो सबसे कम भ्रष्ट देश है वो कौन है, तो डेनमार्क। नाम याद रखना है आपको दोस्तों, जो सबसे कम भ्रष्ट देश है वो डेनमार्क है। और जो भारत की रैंक की यहाँ पे हम बात करें तो भारत की रैंक है छियासीवीं। याद रखना है आपको भ्रष्टाचार धारणा सूचकांक 2020 में जो भारत की रैंक है वो छियासीवीं है। तो दोस्तों हमने जो इंपॉर्टेंट टॉपिक था सूचकांक मतलब इंडेक्स 2020-21, इसको भी अब डिस्कस कर लिया है, मतलब कंप्लीट डिस्कस कर लिया है। और इनमें हमने कौन-कौन से पॉइंट देखे ये आपको याद रखना है कि हमने कौन-कौन से पॉइंट देखे। तो इस रिपोर्ट को जारी कौन करता है, भारत का स्थान कौन सा है और पहले स्थान पर सूचकांक में कौन है, ये हमने तीनों पॉइंट पर एक एक करके डिस्कस कर लिया है। और नेक्स्ट क्लास में हम अगला टॉपिक देखेंगे। तो आज का वीडियो लेक्चर यहीं पर एंड होता है। आपको हमारा लेक्चर अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करिए, शेयर करिए और साथ ही दोस्तों आज का जो क्वेश्चन ऑफ द डे है इसका आंसर जरूर कमेंट में करिए। तो so thank you so much guys for watching this video. Bye bye, take care.